चित्राकल्प श्रवसी कलयन लांकली करनपूरं बर्भोत्तं सस्पुरितचि गुरोपंदुजी भौंद धानहां गुझा बध्धा मुरसिललितां धालयन हारयत्टिम् गोपस्त्री नाम जेति कितवहा कोपि कौमा रहारी चित्राकल्प श्रवसी कलयन लांकली करनपूरं बर्भोत्तं सस्पुरितचि कुरहां बंदुजी भौंद धानहां गुझा बध्धां उरसी ललितां धारयन हारयत्टिम् गोपस्त्री नाम जेति कितवहा कहा अपि कोपि कौमा रहारी इसा पदच्छे उरसी जो अनुवए के हिसाब से अर्थ बता हुआ है श्रवसी लांगली करनपूरं खलयन भगवान क्या-क्या कर रहे हैं देखिए क्या-क्या आभूशन पहन रही है श्रवसी श्रवसी यормोच करनयोह कान मे विए है करनयोह कान में क्योंकि विए किरनयोह हो नहीं है श्रवसी एकभचरन है श्रवसी श्रवस हो श्रवस वॉ ऐसा बनेग़घी ग्दृतब्त पूरन अभी बातावरन बनाने के लिए मैं वाह सहथ ब्लाइव zuha हो श्रवस नाम का एक खान पर रखने का पुछ पाता है, कान पे पुछ पर रखने की आदत है और बड़े लोग भी करते हैं पर तो ऐसे लोगों को बहुत मजाग भी किया जाता है वह अलग बात, अपर तो ऐसी था लांगली करनपूराम लांगली का मतलब क्या है? और जो नारियल का फूल आता है नारियल का फूल आएगा उसमें जो सफेद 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 फूल रहते हैं उसे काम पे रखमें की एक आदद थी पहले उसे लामगली शद से कहते हैं लांगली करनपूरम यह करनम पूरयती करनम पूरयती करनपूर, कभी भी इस नाम से था, कभी करनपूर करके एक कभी था, चैतन्य महाप्रभू के शिष्य था, बगवान श्री कृष्ण के बारे में अत्यद्धुत ग्रंत लिका है, और आनंद बृंदावन चंपू, ऐसा ग करनपूर है, कभी करनपूर है, 500 साल पहले के ही हैं, वेदान दिशिक के समय में नहीं थे, और लांगली करनपूरम, लांगली रूपी जो करनपूर है, करनपूरं करने वाला पुष्प है, कान को बरने वाला पुष्प है, कान को सुन्दर लगता है, करनपूरम कलयन, कली क आमदेनु कली किसी भी अर्थ को देदेगा। इधर कलय अन्याने उसे रखते हुए। अताकान पर करनपूर के रूप से लांगली नामत पुश्पको रखते हुए। बर्हो तम्सस पुरीतचिकु रहा। बर्वत तमसस पुरित चिकु रहा, बर्व यानि मौर पिंच उसे सिर्फे अपने पूरा केश को ऐसा सजाकर उसके उसके उपर एक बार मौर पिंच रखा, यानि इसलिए पहले भी बताएं मौर पिंच अच्छा है या बाल अच्छा है दोनों के बीच में जगडा हो रहा है बर्वत तमसस पुरित चिकु रहा अता इस विशे के बार में तीन चार जगह पे बगवान वैदान देशिक जी उले कर दी रहा है यानि बहुत अच्छा लगता है उनको वर्दराज बगवान को आज भी एक दिन कृष्ण का वेश्दारन कराके उत्सव होता है उस दिन सुनदर लगता है वह फोटो कभी मैं आपको बेजता हूं कि बक्तों के बीच में उसे विशाइब कीजी बहुत सुनदर लगता है बर्वत तमसस पुरित चिकु रहा यानि केशपाश है उस केशपाश में उत्तमस में उंचे के भाग में और बर्ह यानि मोर का पिंच जो ह सुनदर पेहर बंदुजीवं ददानहां सिर्पे लगाए बंदुजीवं ददानहां गुंजा बद्दाम उरसी रलिताम हारेश्टिम धालेयन इतने जो बेशबुशा के साथ बगवान को ध्यान करना चाहिए गुंजा करके एक छोटा सा मनी है वो पेड से निकलता है वो सफेद लाल रहेगा बीच में तोड़ा सा काला रहेगा उसको गुंजा बोलते हैं प्राचिंग जमाने में सोना तोलने के लिए यूस करते थे और कभी कहते हैं कि सोना सोना बहुत रोता है सोना के लिए रोने का कारण यह है कि ठीक है कुछ भी कर लेते हो आभुशन बना के लिए अच्छा था जहिए लगता है अब गुंजा एकदम बजन के लिए उसे माप के लिए रखते हैं उस तरह वो डालते हैं तो राः सीमार कारण प्राटी है अग्हा सोना को एक विवाहर करते हैं आप वो अच्छा का सर्थ गुंजा के साथ तुलना करते हो अच्छा नहीं लगता है उस गुंजा को भगवान क्या करते हैं माला बना कर पहने हो गुंजा बद्दाम उरसी चेस्ट में अपने वक्षस्तल में उरसी रलिताम वो भी सुंदर है गुंजा बद्दाम गुंजा मनी से निबद्ध बहुत बढ़िया बनाया हुआ हार को अपने हारेश्टी को पहन कर वक्षस्तल में गोपस्त्री नाम कितवहा कोपी कौमार हारी चेस्टी इतना पहनने के बाद आलग लगते हैं तो जब भी आलग लगते हैं तब सबका मन आक कर्षित करते हैं कौमार हारी कोपी कौमार हारी गोपस्त्री नाम कौमार हारी गोपस्त्रियों का कौमार भाव को अपहरन करने वाले हैं कौमारी अवस्ता में हैं कौमारी अवस्ता में रहने वालों को कौमार अवस्ता को ऐसे ही अपहरन कर लेते हैं बगवान वो पूरा- थे प्पड़ जाते हैं, ऐसे गोपस्त्री नाम् कॉमारहारी, और चोटा उमर को ही ऐसे ही बगवान चोरी कर लेते हैं, ऐसा कॉमारहारी, कोपी कितवाहा का मतलब, कितवाह सब्द का मतलब ही कपटी, सामान्य तहा ऐसा बोला जाता है यए इस दुसरे को दोका लेने वाला कपटी वैसे तो बगवान ठोड़ा कपट तो कर थे हिरे चल कपट तो हई ही तो इसले है उनस बोलने में उनको भी उसन नहीं आता है वो इतना बहुत मेरे जैसा सोचते नहीं है और इसलिए आराम से उनको बोल सकते हैं इसलिए वेदान देशिक की कितवाहा शब्द का प्रयोग करते हैं कितव मधुपकितवाबंधो मास्प्रशम रिम्सपत्या पुचवितमाला कुंकुमस्मस्मुपृत्व वहतुपतिस्तनमानि नाम प्रसादम यतुसवदसी वीडम्यम यस्यदूतस्थ्वमित्रेक वहां कितवाबंधो प्रयोग की इनुको भी कितवाह जयती ऐसा इस श्लोप में बगवान का सुन्दर सुरूप का वरणन केहिं लिलायस्तिम और ऐसे ही दूसरा श्लोप लिलायस्तिम करकिसलये दक्षिन यस्यद धन्याम हम से देव्याम से देव्याः पुलत रुचिले स सन्नि विष्टान्य बागू में गर्ष्यामो जयती ललितो में खला दत्त बेनु हूं गुंजा पीडस पुरित जिकुरो गो पकन्या पुजन गः बगवान श्रीकृष्ण का कितना भी वरणन करें हम लोगों को उसमें ठकान नहीं होने वला है सुनने में लीलायस्ति दक एक दक्षिने हस्ते अर्तार राइंड में क्या रखे हैं दक्षिने कर किसले ये एक एक हात भी कैसा है कर किसले के समान हैं नये नये पत्ते आते हैं वैसे बगवान का हाथ इतना सुंदर है बले काले हैं तो भी उनका कोمل है। इसलिए नएपत्ते के साथ टुरणा की जाती है। करकिसलय लाख्षी भी राइट हैंड में लिला ओश्टिन धनयां लिला ओश्टिन यसी है। धन्ड बनी है वो तकि उनके हाथ में रहने की वज़े से उसकी धन्यता आई है। ऐसा लीला यश्टी या मतलत कभी खेलने के लिए एक दंड रखें लीला यश्टी लीला यश्टी ही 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 लीला कवे मारने के लिए नहीं प्रयोग करते हैं ऐसे के फ़िए समय पर आज कल पच्छे पो अग canvas एक है और एक हाथ को अर्थात लेफ्ट हैंड को देव्याहा हस्ते देव्याहा हमसे हज़ातुमके शोल्डर के उपर हाथ डाउके रखें। जेव्याहा सब्द से इधर राजाजी का विवक्षा करते हैं। अमसे देवियाहा पुलकर उचिरे संदिविष्टा पुलकर उचिरे हमसे पुलकांकित होने वाला जो शोल्डर है उसमें संदिविष्टा अन्यवावुडू दूसरा हाथ वहां रखे है। देखे एक हाथ में दंड है एक हाथ को वहां राजाजी के उपर रखे हैं और मेगश्यामा जयती ललितः वह ललितः शब्द से ही अर्थ मालुम हो जाता है। बहुत सुंदर खने ही ललिता है मेखला तक्त वेनुहु वेनु कहां है अपने मेखला में उसे निक्षित करके रखे हैं। मेखला में रख्या हुआ जो वेनु है ऐसा मेखला तक्त वेनुहु बगवान गुण्जावपीड शुरित शिकुरहा। तक गुण्जा दूशली बिखे मालध मतलब शुर्णोर के भवानकाशा दून्गाथ है। गौपक अन्याओं का कामुक जयती सदा के लिए जय पाते हैं अर्तात इस प्रकार बगवान का सुरुख गौम्दार अजिक भी फोटो भी मिलता है आद्व इस प्रकार मिलता है और दिला यस्तिं करकिसलये दक्षीने यस्यत अन्याम हमसे अंसे दे व्याफ पुलकुच्रे स सुनिविष्टान्यपाव। मेगष्यामोचेति ललितो मेखलात अत्त वेनू भुण्जापीडस पुरित जिकुरो गोपकन्याभु जंगुकाव। प्रत्यालीः स्थितिम अधिगताम प्राप्त गाढ्धां कपालिम पस्चादीशन्मिलितनयनाम प्रेशिम प्रेक्षमानहाम। बस्रायंत्र प्रणिहित करो बक्त जीवातु रभ्यार्वारिक्निडान बिडवसनो वल्लवी वल्लभोनहाम। प्रत्यालीड है सितिम्म अधिकताम। प्रत्यालीड है। ऐसा एक सिति है। अरता दोनों पहलों को, और हाथ में खेलने के लिए उस दिन हात में एक इंत्र रहते हैं जिसे कलर मारते हैं इसका नाम किया है। गुजरत लिए गुलेल बोलते हैं। गुलेल उसी का उलेक है बस्रा इंत्र-शद, और प्रत्यालीड है करे एक सिति है। यानि एक भयर को आगे रखना एक प्रयर को पीछे रखना क्योंकि वो मारना के लिए रहता है प्रत्यावीड करके स्तिती को प्राप्त करती हुई पश्चात प्राप्त गधान का पालिंड प्रेची कवायरा प्रेट आलिेंगन किया अन्यत्र दर्त चित्च है ऐसे प्रेजिय को प्रेजिय को प्रेनी प्रेख्षमान प्रत्याले रस्तिति में आयसे रहने वाली गुफिक आस्त्तरि से पीछे से जाकर आलिंगन कर philosophy और पड़े सिम्टрийक ्षमान हासा भगवान भस्त्रा एंत्र أوब्यात करहां यक यहाथ तू बस्त्रा, अ मेरा अधा यू है। वालीकृडा में लिएकृान ब्लाद करने के लिए, जलकृडा करने के लिए अपने वस्त्र को ऊपर से बांदें, उपर बांद के रखें, नीचे तक नहीं है, और वस्त्र क्रिडान निभी डवसनहां वल्लवी वल्लबहा, गोपस्त्र उनका जो वल्लब हैं, पती हैं, वो हमारी रक्षा करें, ऐसा वर्नन है, प्रत्या लिडस्तित्मा, अर्थात गु वेरो करने के मुद्रा में हैं, उसको जाकर पीछे से आलिंगन करते हैं भगवान, और एक आहात बस्त्रायंतर से रखें हैं, ऐसे भगवान भक्त जीवात उहु अस्मान अभ्याद, वारिक लीडान विडवसनहां, वारिक लीडा के लिए आपने उपर से बांदा हुआ व इदर जात बोले तो लास्त लिला है, इसके बाद हम पलशूती करने वाले ही हैं, वासो हिल्त्वा दिनकर सुत्रा सन्निधौ वल्लवीनाम लिलास्मेरो जे दिललिताम आस्तितर कुंदशाकाम, सब्रीला विस्तदम वसनेता भिरभ्यर्त्यमाने कामी कश्चित कर कमलयो रं देख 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 दिनकर सु आतलब करोई। वस्त्रों को आपायाण करके, दिनकर सुता संन्निधौ अरतात यमुना नदी के संन्निधौ समीत बल्लवी नाम लिलास मे रहा و बल्लवी नाम ऴाफ सो हुट्वा वहाँ कर लेड़ा खास्र हाहे ही लिलास मे रहा, आखात मज़ाग बहुत सुन्दर विराजमान एक कुंद व्रिक्ष की शाका के ऊपर आज भी दिखाते हैं उस व्रिक्षु को वहाँ पर तुम नदी यमुना नदी दूर चली गई तुम बाकि वो कुंद व्रिक्ष वहाँ ही है कुंद शाकां सब्रीडा भी सलज्य लज्जन पे साथ रहने वाले तदन वसने ताभी रभ बाद में वो जब वस्तर का आज 한ASTना करते quem कामी य। वगवान आ Damn दोना हाथ से किया हुआ अंजली की प्रातना कर रहे हैं बले वो निर्बस्तर वले फों तो भी अंजली करो तब ही दूँगा ऐसा वो भगवान निर्बंद कर रहे हैं ऐसे भगवान कामी कस्चिति करकमलयो और अंजली मिया चमान हां कादनु वसन इताबिर अब्यर्थ यमान इसति लीलास में रहा जाया थी और मजाग से हस्ते हुए और उनकी सुलज्जित होकर जो बाव है उसका भी आमंद लेते हुए बागवान में काद़ परिज तो यह है मैं जब भगवान हूं मैं ही आप सब का सर्जख हूँ आप सब मेरे अधीन व्यक्ति हैं और आप लोगों को लज्जा करके एक चीज होना ही नहीं मेरे सामने तो और मेरे सामने कम सब पुरुशां के सामने आप लजजद करो, मैं ही सुरिषडी करता हूँ, मैः सामने कभी लजजगित करने की आवश्चक आ नहीं है, आप निश्चन्त रहिए, और मुझे पुरुष ही मत समझ लिजे, मैं एक ही वेक्ति पुरुष हूँ इदर, बाकि पुरुष का नाटक करने वालों के सामने ये सब लज्जित कहो जाएए, मेरे सामने क्या लज्जा होने की। मैं ही सर्जक हूँ, मैं ही आप लोगों का रक्षक भी हूँ। ऐसा बोलते हुए बगवान, इसलिए हास का मतलब यह है, उनका लीला स्मेर का मतलब यही है, वेतरेदान तवेत्यु हूँ, परब्रह्म हूँ, इसलिए मेरे सी क्या आप लज्जित करने की आप शुक्ता है, इसलिए अपना पन दिखा रहे हूँ बासो हुर्त्वादिनकरसुतासनिधाउ बल्लविनाम लीलास्मेरो देत्नलिताम आस्तितकुंदर्राखाम, सब्रीडा विस्ततनु वसने ताविरप्यत्यमानेकामिकस्चित्करकमलयो रंजलियाच्माना, इत्यमन्यमनसावि निर्मिताम, बेंकटेशकविनास्तुतिंपथन दिव्यवेनुरसिकं समिक्षते देवतं किमभियो वताप्रियम। इत्यमन्यमनसावि निर्मिताम। अन्यमनसकता के बिना। मैं एक ही बगवान स्वी कृष्ण के उपर दत्तदृष्टी होकर इस तोत्र के रचना किया हूं। रिंकडेशन का बिना स्तुतिम। रचिताम निर्मिताम स्तुतिमपटन निर्मित किया हुआ इस तोत्र को पाठ करते हुए दिव्यवेनुरसिकं को सदावा के लिए उसका आनंद लेने वाले भगवान को एक में एक दिन सब लोग देख सकते हैं किमभियो वताप्रियम। वो देवता कौनसी देवता है युवताप्र हुआ उंके उपर प्रेम दिखाने वाली देवता को एक दिन आप सब इस तोत्र का पाठ करने की वजह से दर्शन करेंगे जरूर दर्शन करेंगे बक्ती से आप बोलेंगे तो ऐसा परश्रुती कहते हुए इस तोत्र से विरत हो रहे है वेदान देशिक जी इत्यान अन्य आप सब बागवतों से विरत हो रहा हूं विरत का मतलब है और मैं मेरा गाउं जाने चाह रहा हूं तो इतना दिन तक आप लोगों का और विशित रूप से विंकटेश आचारजी का सामनी की मिला उसके लिए मैं बालाजी बगवान को धन्यता प्रकटन करता हुए करता हूं झाल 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 झाल